हर हर महादेव। दोस्तों आज हम एकदम सिंपल वे से ड्राई फ्रूट लड्डू कैसे बनाते हैं इसकी विधि देखेंगे। अगर दोस्तों शरीर के रिलेटेड आपको कौन सी भी बीमारी रहेगी, जैसे दुबलापन रहेगा, हड्डियों में दर्द रहेगा, कमर दर्द रहेगा, हर रोज बस एक लड्डू खाइए, सभी प्रकार की बीमारियां दूर हो जाएंगी। वैसे बहुत ही सिंपल वे से हम शुगर फ्री लड्डू बना सकते हैं। चलो लड्डू बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ड्राई फ्रूट चॉप करेंगे, इसलिए मैंने सौ ग्राम इतने काजू लिए हैं, इसे अच्छे से बारीक चॉप कर लेंगे। यह देखिए दोस्तों काजू मैंने अच्छे से इसे चॉप कर लिए हैं, इस प्रकार से बारीक टुकड़े कर लेने हैं। अभी मैंने सौ ग्राम इतने बादाम लिए हैं, बादाम को भी अच्छे से इधर चॉप कर लेना है। आप चाहे तो दोस्तों काजू बादाम को मिक्सर जार में चला के दरदरा पीस सकते हैं। यह देखिए बादाम को भी अच्छे से हमने बारीक टुकड़ों में कट कर लिया है। अभी दोस्तों हमें इधर चार सौ ग्राम इतना काला खजूर लेना है। यह देखिए अच्छे क्वालिटी का खजूर हमें लेना है। खजूर से इसके बीज अच्छे से हमें साइड में सबसे पहले निकाल लेनी है। खजूर देखिए कितना सॉफ्ट है, हाथ से भी टूट रहा है। यह देखिए दोस्तों मैंने सिर्फ पाँच सौ ग्राम खजूर लिया था, उसमें चार सौ ग्राम खजूर लिया है। अभी हम मिक्सर जार में खजूर को डाल के अच्छे से इसे बारीक पीस लेंगे इस प्रकार से और इसे बाउल में निकाल लेंगे। अभी दोस्तों लड्डू बनाने के लिए मीडियम फ्लेम के ऊपर पैन रख के पैन में हमें आधी कटोरी इतना गाय का देसी घी ऐड करना है। इसमें वन फोर्थ कप इतना गोंद ऐड करके इसे अच्छे से फ्राई कर लेना है। गोंद दोस्तों जैसे ही हम घी में फ्राई करेंगे इसका साइज देखिए डबल से टिबल हो गया है। अब इस फ्राई किए हुए गोंद को मिक्सर जार में ऐड करके इसे अच्छे से दरदरा ऐसा पीस लेना है। अभी हम सेम पैन में ऐड करेंगे एक कप इतना मखाना, इसे भी गोल्डन ब्राउन फ्राई कर लेंगे। यह देखिए एक मिनट में आप देख सकते हैं मखाना अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गया है। अभी इसे मिक्सर जार में ऐड करके इसे भी दरदरा पीस लेंगे। अभी हम पीसे हुए मखाने को प्लेट में निकाल के सेम पैन में ऐड करेंगे कट किए हुए काजू, कट किए हुए बादाम, कट किए हुए पिस्ता। अभी हम ड्राई फ्रूट्स को गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से इसे मीडियम फ्लेम के ऊपर चलाते हुए फ्राई कर लेंगे। यह देखिए दोस्तों दो ही मिनट में आप देख सकते हैं ड्राई फ्रूट्स हमारे अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। अभी हम इसमें मगज ऐड करेंगे, अलसी ऐड करेंगे, खसखस ऐड करेंगे, किशमिश ऐड करेंगे और इसे अच्छे से चलाते हुए गोल्डन ब्राउन भून लेंगे। यह देखिए दोस्तों एक मिनट के बाद आप देख सकते हैं खसखस का कलर देखिए थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन हो गया। अभी हम इसमें पिसा हुआ गोंद और पिसा हुआ मखाना ऐड कर देंगे, उसी साथ पिसा हुआ खजूर भी ऐड करके इसे अच्छे से अभी हमें मिक्स कर लेना है। दोस्तों स्टार्टिंग से लास्ट तक गैस की फ्लेम हमें मीडियम से लो ही रखनी है, अदरवाइज हाई फ्लेम रखोगे ड्राई फ्रूट जल जाएंगे। यह देखिए दोस्तों एक मिनट में अच्छे से हमारे ड्राई फ्रूट्स खजूर के साथ मिक्स हो गए हैं। देखा ना दोस्तों बिना चीनी और गुड़ का उपयोग किए हमने ये लड्डू का मिश्रण बनाया है। गैस बंद करके लड्डू का मिश्रण हम एक प्लेट में ठंडा होने के लिए निकाल लेंगे। ये इस प्रकार से मिश्रण निकालने के बाद इसे पूरी तरीके से फैला के हम ठंडा कर लेंगे।
मिश्रण जैसे ही ठंडा हो जाए इसे अच्छे से एक मिनट के लिए गूंथ लेना है, जिससे और भी सॉफ्ट हो जाएगा। और इसके लड्डू बनाने के लिए अभी हम स्टार्ट करेंगे। जितने साइज़ का लड्डू बनाना है उतना साइज़ का हम मिश्रण लेंगे और इस प्रकार से हाथों से इसे गोल साइज़ दे देंगे। यह देखिए कितना गोल मटोर हमारा लड्डू तैयार हुआ है। वैसे ड्राई फ्रूट्स देखिए कितने अच्छे से लड्डू के ऊपर झलक रहे हैं। इसी प्रकार से और एक लड्डू आपको बना के दिखा रहा हूँ। सिंपली दोस्तों जिस साइज़ का लड्डू बनाए उस साइज़ का मिश्रण लेंगे और इसे अच्छे से हाथों से गोल करके इस प्रकार से लड्डू बना लेंगे। इसी प्रकार से अभी हम दोस्तों सब लड्डू बना लेंगे। सो, दोस्तों लड्डू रेडी है। हार्डली चार ही मिनट हमें लड्डू बनाने के लिए लगे हैं। यह देखिए कितने टेम्पटिंग लड्डू तैयार हुए हैं, खाने में तो बहुत ही लाजवाब। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक कीजिए और अपने चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। वैसे ही दोस्तों आप यह लड्डू बना के एक महीने तक स्टोर कर सकते हैं, बिल्कुल ख़राब नहीं होते। चलो फिर मिलेंगे दोस्तों, हर हर महादेव।